जानिए कार्तिक स्नान के जरूरी नियम, पूजा विधि और सावधानियां। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर sripati tripathi. यह महीना हिंदू धर्म में विशेष महत्व रखता है। इस दौरान किए गए स्नान और पूजा से सभी पाप धुल जाते हैं और जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। कार्तिक माह में भगवान विष्णु का विशेष ध्यान रखा जाता है और साथ ही देवी तुलसी की पूजा का भी विशेष महत्व होता है। कार्तिक स्नान की शुरुआत पूर्णिमा तिथि से होती है, इसका बहुत महत्व है, लेकिन प्रतिपदा से भी स्नान करना संभव है। सबसे अच्छा होगा कि आप कार्तिक पूर्णिमा से स्नान करना प्रारंभ करें। स्नान की विधि जानिए। कार्तिक माह में स्नान सुबह ब्रह्म मुहूर्त में करना चाहिए। यह आमतौर पर सुबह पाँच बजे से छः बजे के बीच में होता है। ध्यान रखें कि स्नान के लिए यह समय सर्वोत्तम होता है। कार्तिक स्नान ठंडे जल से किया जाता है, लेकिन अगर ठंडा बहुत है तो आप गर्म पानी का उपयोग कर सकते हैं। ध्यान रखें कि गर्म पानी में गंगाजल नहीं मिलाना चाहिए। महिलाएं अगर पीरियड्स में हैं तो उन्हें स्नान उसी समय करना चाहिए जब वे सामान्यतः स्नान करती हैं। पूजा पाठ करते समय गंगाजल का उपयोग नहीं करना चाहिए। सबसे पहले जानिए पूजा विधि। स्नान के बाद तुलसी जी की पूजा करना न भूलें। तुलसी को घर में रखना और उनकी परिक्रमा करना बहुत शुभ माना जाता है। यह माह काफी पवित्र होता है। कार्तिक माह में दीपदान का विशेष महत्व है। कम से कम तीन दीपक जलाने का प्रयास करें, एक आंवले के नीचे, एक पीपल के नीचे और एक अपने घर की छत पर। सूर्य को जल जरूर अर्पित करना चाहिए। इस दिन स्नान करने के बाद सूर्य देव को जल देना अनिवार्य है। यह आपके सभी कार्यों में सफलता और समृद्धि दिलाएगा। इसमें सावधानियां भी रखनी चाहिए। क्या सावधानी है? कार्तिक माह में विशेष ध्यान दें कि आप मूली, प्याज, लहसुन और मसूर की दाल का सेवन न करें। यदि आपको इनका सेवन करना पड़ रहा है तो चिंता की कोई बात नहीं है। स्नान करने के बाद समय बिताने के लिए भजन और कीर्तन करें। कोशिश करें कि सोने से बचे, लेकिन अगर अत्यधिक थकान हो तो थोड़ी देर आराम आप कर सकते हैं। कार्तिक माह में जितना संभव हो नियमित रूप से स्नान और पूजा करें। यदि आप पाँच से सात साल तक नियमित रूप से स्नान करते हैं तो आपके घर में धन की कमी कभी नहीं हो सकती। तुलसी की परिक्रमा कम से कम पाँच या सात बार अवश्य करें। यह आपके जीवन में सुख और समृद्धि लाएगा। निष्कर्ष यह है कि कार्तिक माह का समय भक्ति, श्रद्धा और समर्पण का होता है। इस दौरान किया गया स्नान, किया गया पूजा और व्रत न केवल हमारे पापों को धोता है बल्कि जीवन में खुशहाली भी लाता है। कार्तिक माह का सही तरीके से आप पालन करके हम अपने जीवन को आप एक नई दिशा दे सकते हैं। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नमस्कार।